हलो फ्रेंड्स, I am Shikha and welcome to my channel Shikha का पिटारा और आज का जो वीडियो है, वो वालेंटाइन डेल स्पेशल वीडियो है तो बिना किसी देर के वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो! आज मैं आप लोगों को बताऊंगी चॉकलेट पास्केट बनाना देखिए कितना सुन्दर लग रहा है नहीं चॉकलेट बास्केट और इसे आप वैलेंटाइन डे, अनिवर्सरी या बद्दे पे किसी को गिप्ट दे सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं ट्रिट बास्केट बनाने के लिए सबसे पहले यहां पर मैंने लिया है एक बास्केट चॉकलेट्स देखिए यहां पर मैंने बरेश छोटे हर तरह के चॉकलेट्स का यूज किया है हाइडेंसिक बिस्किट लिटील हर्स बिस्किट और थोड़े से छोटे छोटे चॉकलेट्स तो बास्केट को सजाने के लिए यहां पर मैंने लिये हैं कुछ डेकॉरेटिव आइटम्स जो आपको एजी ली किसी भी डेकॉरेशन वाली दुकान पर मिल जाएगा मूती की माला ली है यह भी आपको डेकॉरेशन वाली दुकान पर मिल जाएगा यह वायर लीफ है वाइट कलर का रीबन है यह कुछ छोटे-छोटे हाट से डेकॉरेशन के लिए आर्टिफिशल फ्लावर से कुछ यह आर्टिफिशल पत्ते हैं इसे हम इस बास्केट को अच्छे से डेकॉरेट करेंगे और यहाँ पर मैंने एक छोटा सा टेडी लिया है तो चलिए अफटा-फट से बास्केट को डेकॉरेट करते हैं तो सबसे पहले मैं इन सारे चॉकलेट और बिस्किट को इसके बास्केट में अच्छे से सजा के रख दूंगी पास्केट में चोकलेट रखने के बाद अब मैं स्टिक हार्ट को इस बास्केट में लगाऊंगी तेखिए यहाँ पर मैंने सारे स्टिक हार्ट को लगा दिया है अब मैं इन छोटे छोटे जो हार्ट थे इसे इस बास्केट में चोकलेट के ऊपर अच्छे से चिपका दूंगी सालो टेप की हेल्प से आप चाहें तो सालो टेप की जगा ग्लूगन का भी यूज कर सकते हैं इस छोटे छोटे हार्ट को चिपकाने के लिए तो अब मैं लूँगी वायर लीफ और इसे मैं बास्केट का जो हैंडिल है इसमें अच्छे से लपेट दूँगी इसे गोल घुमाके अच्छे से लपेट दे जाओंगी इस बास्केट के हैंडिल में और यहां जो एक्स्ट्रा वायर बच किया है इसे मैं इस बास्केट में पीछे के तरफ डाल दूँगी ताकि यह दिखाई ना दे तो अब मैं लूँगी आर्टिफिशल ग्रास या लीव और इसे बास्केट के साइड साइड में हैंडल के पास लगा दूँगी अच्छे से और अब मैं लूँगी आर्टिफिशल फ्लावर और इसे ग्लूगन की हेल्प से बास्केट के हैंडल में चिपकाते जाओंगी देखिए और अब मैं लूँगी यह गोल्डेन माला और इसे बास्केट के हैंडल के बीच में ग्लूगन की हेल्प से अच्छे से चिपका दूँगी तो देखिए इस मूती की माला लगाने से हमारा बास्केट कितना सुन्दर लगने लगा तो अब मैं इस रीबन को इस बास्केट में अच्छे से बान दूँगी और बीच में एक बो बनाऊंगी और अब मैं इसे ग्लूगन से अच्छे से चिपका दूँगी ताकि ये खुले नहीं और इस बो के बीच में मैं एक छोटा सा हाट लगा दूँगी देखिए कितना सुन्दर लगने लगा तो अब मैं इस टेडी को इस बास्केट के ऊपर में रखके इसके दोनों पैर को एक पतले वायर से बान दूँगी ताकि ये निकले नहीं इसे मैं ग्लूगन से नहीं चिपका सकती हूँ ग्लूगन से चिपकाने से हमारा टेडी खराब हो जाएगा और नहीं मैं इसे सलोटेप से चिपका सकती हूँ सलोटेप से चिपकाने से ये तुरंट से गिर जाएगा तो इसलिए मैं इसे वाइर से बांग दे रही हूँ उसके दोनों पैर को इस बास्केट में तो अब मैं लूँगी एक ट्रांस्परेंट प्लास्टिक और इस बास्केट को मैं इसमें अच्छे से रैप कर दूँगी आप चाहें तो बिना रैप किये हुए भी बास्केट किसी को गिफ्ट दे सकते हैं या आप चाहें तो रैप करके भी किसी को ये बास्केट गिफ्ट में दे सकते हैं तो अब मैं लूँगी रेट कलर का रीबन और उपर में अच्छे से मैं बांदूँगी इसे और साइड सेड की जो एक्स्ट्रा प्लास्टिक है इसे सलो टिप की हल्प से अच्छे से पीछे के साइड में चिपका दूँगी तो लीजिए हमारा चॉक्लेट बास्केट तयार है और यह सबसे बेस्ट आइडिया है ना किसी को गिफ्ट देने का और वैलेंटाइन दे नस्देक आ रहा है तो आप भी चॉक्लेट बास्केट बनाईए और फटा-फट से अपने पार्टनर या अपने फ्रेंड्स को गिफ् करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो भी आप लोगों के लिए बालेंटाइंड देज बीडियो रहेगा तो मेरे साथ बने रहिये मैं सिखा आप लोगों से लेती हूँ इजाजत बब तक के लिए बाबाए